अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome back to my channel. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है chapter 12 coordination and control के हवाले से Guess Paper 2024 के अंदर जो कि एक्सपेक्टेड है और इसके साथ साथ एनालिटिकल क्वेश्चंस। मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि आपने इस चैप्टर को किस तरह प्रिपेयर करना है और इसके साथ साथ कि अगर आपको कोई रेलिवेंट क्वेश्चन आ रहा है पेपर के अंदर तो आपने उसको किस तरह अटैम्प्ट करना है। इसको हम इंशाल्लाह दो पार्ट्स में डिस्कस करेंगे क्योंकि ये थोड़ा सा लेंथी है और मैं चाहती हूँ कि आपको हर एक पॉइंट की अच्छी तरह समझ आए। तो बस चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। ओके बच्चों, आपके पेपर जो है वो बहुत ज़्यादा नज़दीक हैं। मैं कोशिश कर रही हूँ कि साथ साथ मैं आपको मोटिवेशनल वीडियोस भी अपलोड करूँ अब चैनल के ऊपर ताकि आप लोग मोटिवेट हों और दिल लगा के पढ़ें और पेपर अटैम्प्टिंग की टेक्निक्स और कुछ चीज़ें मैं आपको ज़रूर बताऊँ ताकि जो आपका कॉन्फिडेंस है वो हाई हो, मोराल आपका इंक्रीज़ करे और आप बेहतरीन तरीके से हर पेपर जो है वो अटैम्प्ट करके आओ। ठीक है, तो बस चलते हैं अपने चैप्टर की तरफ। सबसे पहले तो बच्चों जनरल सा इंट्रोडक्शन है, इसको तो आप सिर्फ आप वन वर्ड एक दफ़ा पढ़ भी लो तो आपको लिए काफ़ी होगा क्योंकि इसके उन्होंने सिर्फ इतना बताया हुआ है कि किस तरह बॉडी के अंदर कोऑर्डिनेशन कंट्रोल हो रहा होता है, किस तरह हमारे जो ऑर्गन सिस्टम्स हैं वो आपस में लिंक्ड अप होते हैं और एज अ बॉडी एक एज अ ह्यूमन जो है वो सारे वर्कअप करते हैं, फंक्शन करते हैं। Then उन्होंने बताया है टाइप्स ऑफ कोऑर्डिनेशन। दो तरह की कोऑर्डिनेशन होती है, एक होती है नर्वस कोऑर्डिनेशन और होती है केमिकल कोऑर्डिनेशन। ये आपको टाइप आ सकती है और इसकी सब टाइप्स आते हैं। आगे आती है नर्वस कोऑर्डिनेशन के अंदर आती है नर्वस सिस्टम से और केमिकल कोऑर्डिनेशन होती है बाय एंडोक्राइन सिस्टम। आज हम नर्वस कोऑर्डिनेशन तक पढ़े हैं, केमिकल कोऑर्डिनेशन जो है वो हम इंशाल्लाह कल स्टडी करेंगे। सबसे पहले तो उन्होंने बताया है कोऑर्डिनेशन एक्शन जो होता है वो कितने पार्ट्स के ऊपर डिपेंड कर रहा होता है। ठीक है, कितने पार्ट टोटल उसके होते हैं। स्टिमुलस होता है, रिसेप्टर होता है, कोऑर्डिनेटर होता है, इफेक्टर होता है और रिस्पॉन्स होता है। और ये सारी चीज़ें इन मिली सेकेंड, मिली सेकेंड से भी कम सेकंड के अंदर क्या होता है, ये चीज़ें सारी हो रही होती हैं। ठीक है, जस्ट इमेजिन कि आप किसी हॉट पैन को टच कर रहे हो तो आप कितनी जल्दी और स्विफ्टली आप अपना हाथ जो होता है वो फ़ौरन उठा लेते हो। तो ये सारी क्या है, ये एक नर्वस कोऑर्डिनेशन है और नर्व्स के थ्रू और न्यूरॉन्स के थ्रू ये सारे के सारे प्रोसेस जो होते हैं। ठीक है, आपसे पूछ सकते हैं स्टिमुला क्या होता है, इसकी डेफिनेशन देखिए कितने तरह के स्टिमुलस होते हैं, जितने आपके सेंसेस हैं उतनी ही तरह के स्टिमुलाई आपके पास होंगे। रिसेप्टर्स क्या होते हैं, कोऑर्डिनेटर्स क्या होते हैं, इफेक्टर्स क्या होते हैं, रिस्पॉन्स क्या होता है। ठीक है, ये सारी इसकी डेफिनेशन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है और आपसे लॉन्ग भी पूछा जा सकता है कि डिफरेंट पार्ट्स के एक अपने कोऑर्डिनेटिव सिस्टम के। यहाँ पर उन्होंने बताया हुआ है कि इस तरह नर्वस और केमिकल कोऑर्डिनेशन वर्क करती है। ठीक है, तो ये आपने लाजमन देखनी है, आपको डिफरेंस अगर आ रहा है, लॉन्ग में आ रहा है कि नर्वस और केमिकल कोऑर्डिनेशन के दरमियान डिफरेंस लिखें, तो आप बताओगे क्या होता है कि नर्वस के अंदर ये ये पार्ट होते हैं, केमिकल कोऑर्डिनेशन के अंदर ये पार्ट्स होते हैं और नेसेसरीली आपने ये बताना है कि किस तरह ये कोऑर्डिनेशन दोनों हो रही हैं, क्या डिफरेंस है, और वो आप इस डायग्राम के थ्रू बता सकते हो कि किस तरह ये कोऑर्डिनेशन जो होती है वो एक दूसरे से सेपरेट होती है और आप किस तरह इसको आइडेंटिफाई करते हो। ठीक है, then है human nervous system. Human nervous system के अंदर बच्चों दो पार्ट आते हैं, एक आता है ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड। ठीक है, ये आता है सीएनएस के अंदर, सेंट्रल नर्वस सिस्टम के अंदर, और दूसरा पार्ट आता है पीएनएस, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, उसको भी आज हम स्टडी करेंगे। सबसे पहले तो आता है नर्व सेल और न्यूरॉन, ये ये जो सेल बॉडी का पार्ट है। ठीक है, नर्व सेल और न्यूरॉन, ये आपका नर्व सेल है। ठीक है, जिसके थ्रू जो मैसेज होता है वो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जाता है। ठीक है, आप इसकी एनिमेशन वगैरह देखो तो आपको इसकी बहुत क्लियरली अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी किस तरह ये नर्व सेल और न्यूरॉन जो होते हैं वो वर्कअप करते हैं एक सेल के अंदर। इसकी डायग्राम बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। नोड्स ऑफ रैनवीर के बारे में पूछ सकते हैं, मेलिन शीट के बारे में पूछ सकते हैं, किसकी किस तरह ये कवर होती है, श्वान सेल्स के बारे में पूछ सकते हैं, एक्सोन के बारे में पूछ सकते हैं, डेंड्राइट्स के बारे में पूछ सकते हैं, किसी भी तरह के बारे में पूछ सकते हैं। और मैंने कल भी आपको बताया था कि आपसे अगर किसी स्ट्रक्चर में वो किसी पर्टिकुलर सब्सटेंस के बारे में, पर्टिकुलर चीज़ के बारे में पूछ रहे हैं तो आपने क्या करना है, आपने पूरी डायग्राम लाजमी ड्रॉ करनी है। अब देखो यहाँ पर अगर वो आपसे एक्सोन के बारे में पूछेंगे what are axon and dendrites, तो आपने ये सेल बॉडी की पूरी की पूरी क्या करनी है, नर्व सेल की डायग्राम बना कर आनी है, ठीक है। देन बच्चों उन्होंने बताया हुआ है यहाँ पर उन्होंने टाइप्स लिखी हैं, दो टाइप्स हैं जो आपके न्यूरॉन है, इंटर न्यूरॉन और सेंसरी न्यूरॉन, ठीक है। तो आप इसकी डेफिनेशन यहाँ पर नेक्स्ट गिवन होगी। मोटर न्यूरॉन्स भी होते हैं, ये देखिए यहाँ पर लिखे हुए हैं मोटर न्यूरॉन्स, इंटर न्यूरॉन और सेंसरी न्यूरॉन, ये तीन तरह के न्यूरॉन्स हैं। आपको शॉर्ट और लॉन्ग दोनों में ये क्वेश्चन आ सकता है। देन है नर्व। नर्व भी हमारे पास तीन तरह की होती हैं, सेंसरी नर्व्स, मोटर न्यूरॉन्स और मिक्स्ड नर्व्स होती हैं, ठीक है। डिफरेंट, और ये जो नर्व्स होती हैं इनके नंबर्स होते हैं, ठीक है। ब्रेन से निकलती हैं बाय ये नर्व्स और डिफरेंट पार्ट्स के अंदर, डिफरेंट नंबर्स के अंदर ये डिस्ट्रीब्यूट हो जाती हैं नर्व्स जो होती हैं। अब division of the nervous system कैसे मैं अभी बता के हटी हूँ, सेंट्रल नर्वस सिस्टम आता है और पेरिफेरल नर्वस सिस्टम आता है। सेंट्रल नर्वस सिस्टम सबसे मेन सिस्टम होता है, ठीक है, जो कि कंट्रोल करता है पूरी बॉडी की मेटाबॉलिज्म को, पूरी बॉडी की फंक्शन को। उसके अंदर आता है ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है। ब्रेन के आगे डिफरेंट पार्ट्स हैं, आपको पता है ब्रेन की क्या डिवीजन होती है, मिड ब्रेन, फोर ब्रेन और हाइंड ब्रेन, ठीक है। आगे फोर ब्रेन के डिफरेंट पार्ट्स आते हैं जो कि यहाँ पर लिखे हुए हैं, थैलेमस, हाइपोथैलेमस, सेरिब्रम। ये बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इवन दो एमडी के और एफएससी के अंदर भी इसका मेजर पोर्शन आता है, ठीक है। क्यों आता है? क्योंकि हर एक जो पार्ट होता है वो स्पेसिफिक होता है हर एक फंक्शन के लिए। अब आपकी बॉडी के अंदर जो हाइपोथैलेमस होता है वो क्या करता है, वो कंट्रोल करता है आपके इमोशंस को, आपके गुस्से को कंट्रोल करता है, आपके पेन को कंट्रोल करता है, आपके प्लेजर को कंट्रोल करता है, मीन खुशी के एक्साइटमेंट के हार्मोन्स को रिलीज करवाता है, ठीक है। ये सारा कुछ क्या करता है, हाइपोथैलेमस करता है। और जो थैलेमस होता है वो क्या करता है, वो सिर्फ और सिर्फ दो तरह का काम करता है, आपके स्लीप वेकनिंग साइकिल कंट्रोल करता है, मीन्स कि कब आपने सोना है, कब आपको नींद आ रही है, कब आपने उठना है, ये थैलेमस का काम है। तो इसलिए ज़्यादा ज़रूरी ये है कि आप लोग इनकी फंक्शनिंग के साथ साथ, मीन्स कि इनके स्ट्रक्चर के साथ साथ आप लोग ये याद रखो कि इनका पर्टिकुलर फंक्शन क्या है, ये क्यों इस चीज़ के लिए खास बनाए गए हैं और इनका खास क्या काम है, ठीक है। देन है सेरिब्रम। सेरिब्रम और सेरिबलम में कंफ्यूज नहीं होना। सेरिब्रम जो है वो फोर ब्रेन का पार्ट है, जबकि सेरिबलम जो है वो हमारे पास किसका पार्ट है, हाइंड ब्रेन का पार्ट है, ठीक है। आगे तीन तरह के लोब होते हैं, फ्रंटल लोब, पेरिटल, ओसिपिटल और टेम्पोरल। ये आप लोग पढ़ोगे अपने फर्स्ट ईयर के अंदर, ठीक है। स्केलेटन के अंदर पढ़ोगे कि ये बोन्स होती हैं, बोन्स यहाँ से निकलती हैं आपके ब्रेन के अंदर से, ठीक है। और फिर आप लोग स्केलेटल सिस्टम में पढ़ते हो कि कैसे ये ब्रेन को, पूरे स्कल को कवर अप करती हैं, ठीक है। इनके भी आपने फंक्शन पढ़ लेने हैं। देन मिड ब्रेन के बारे में बताया, ये स्ट्रक्चर है ब्रेन का, बहुत इजी वे में आप इसको ड्रॉ करके आओ और लाजमन करके आओ, ठीक है। ये बहुत बहुत नेसेसरी है। यूट्यूब के ऊपर बेशुमार ऐसी वीडियो हैं जहाँ पे वो ईजी एनिमेशन में बता रहे होते हैं कि किस तरह आप मिड ब्रेन को, हाइंड ब्रेन को किस तरह आप ड्रॉ कर सकते हो, ठीक है। हाइंड ब्रेन के डिफरेंट पार्ट्स हैं, मेडुला ऑब्लोंगेटा, सेरिब्रम और पॉन्स, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। सेरिब्रम का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है, मेडुला ऑब्लोंगेटा का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है और पॉन्स का, ये अक्सर वो आपसे क्वेश्चन में पूछ लेते हैं।
Then है बच्चों स्पाइनल कॉर्ड। स्पाइनल कॉर्ड के बारे में जो है ना वो लॉन्ग आ जाता होता है, ठीक है। क्यों आ जाता होता है? क्योंकि ये स्पाइनल कॉर्ड का मेन फंक्शन स्पाइनल कॉर्ड का ही है, ठीक है। स्पाइनल कॉर्ड ने क्या करना है, हर एक मूवमेंट स्पाइनल कॉर्ड ने ही करवानी है, ठीक है। इसके अंदर भी नर्व होती हैं, इसकी स्ट्रक्चर यहाँ पर गिवन है, ग्रे मैटर वाइट मैटर के दरमियान डिफरेंस बहुत बार पेपर में आया हुआ है, ठीक है। किस तरह मैसेज हम इधर आता है स्पाइनल कॉर्ड तक, ठीक है। आप टच करते हो किसी चीज़ को, डायरेक्ट आप अपने हाथ को पीछे कर लेते हो, तो बेसिकली क्या है, ये स्पाइनल कॉर्ड की तरफ से ही मैसेज आता है। तो ये आपने देखना कि कहाँ से मैसेज आ रहा है, कहाँ से इफेक्टर काम कर रहे हैं, रिसेप्टर कैसे रिसीव कर रहा है, ठीक है बच्चों। Then है peripheral nervous system. Peripheral nervous system में दो आते हैं, एक आता है सोमैटिक और दूसरा आता है ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम, ठीक है। इसको इनको पैरासिम्पैथेटिक भी कहा जाता है, ठीक है। और ऑटोनोमिक के टाइप्स की बात बात कर रही हूँ। ऑटोनोमिक सिस्टम की दो टाइप्स आते हैं, सिंपैथेटिक सिस्टम और पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम, ठीक है। ये डायग्राम इन्होंने यहाँ पर बनाई है, इस डायग्राम को बच्चों लास्ट मन कर लो, ठीक है, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है डायग्राम। ये समरी, ये की कॉन्सेप्ट्स क्या होते हैं या की डायग्राम मैंने chemistry में भी आपको बताया था, ये आपकी इन्फॉर्मेशन को सम अप कर देते हैं, मीन्स कि आपकी सारी सारी इन्फॉर्मेशन को एक जगह इकट्ठा कर देते हैं। आप पूरा पैराग्राफ ना भी पढ़ो तभी आपको समझ आ जाएगी कि इस पैराग्राफ में उन्होंने बात क्या की हुई है, ठीक है। और आगे then most important reflex action. Reflex action basically क्या है कि पूरा जो स्टार्ट हमने पढ़ा है ना कि ब्रेन क्या कैसे काम करता है, स्पाइनल कॉर्ड कैसे काम कर रही है, मैसेज कैसे आ रहा है, ये रिफ्लेक्स आर्क के अंडर ही आता है, ठीक है। रिफ्लेक्स आर्क क्या है कि आप किस तरह आप किसी चीज़ को टच कर रहे हो और आपका मैसेज किस तरह आपके ब्रेन से होता हुआ स्पाइनल कॉर्ड तक जा रहा है, फिर आपके हाथ तक दोबारा वापस आ रहा है और आप उस चीज़ को अपना हाथ उठा रहे हो उस चीज़ से। जनरली एग्जाम्पल हम ये देते हैं ना, किसी चीज़ को आप गर्म चीज़ को टच कर रहे हो या कैंडल का फ्लेम है उसको आप टच कर रहे हो, ठीक है। तो किस तरह ये मैसेज देखो आ रहा है, मसल्स के थ्रू रिसेप्टर आ रहा है, पहले मैसेज रिसेप्टर्स ही लेके जाते हैं आपकी जो फिंगर टिप्स के ऊपर आपके जहाँ पर जो रिसेप्टर या स्टिमुलाई लगे हुए हैं टच के, क्या करते हैं उसको पेन रिसेप्टर्स कहते हैं इनके, ठीक है। ये फिंगर के ऊपर बहुत ज़्यादा होते हैं। फ़ौरन से पहले टच उसको स्कैन करते हैं और पहले आपके ब्रेन तक जाता है, फिर स्पाइनल कॉर्ड तक जाता है और दोबारा से दोबारा आपके उधर आता है हाथ की तरफ और आप उसको फ़ौरन अपने हाथ को पीछे कर लेते हो और ये देखो इन द मिली सेकेंड के अंदर सारा काम हो जाता है, ठीक है। Then है receptors in human. Receptors in human में दो आते हैं जो आपकी बुक में मेंशन है, एक आई है और दूसरा उन्होंने मेंशन किया हुआ है यहाँ पर नीचे ईयर। ईयर को हम इंशाल्लाह कल ही करेंगे क्योंकि ये काफ़ी लेंथी है जो आई वाला पार्ट है, ठीक है। ईयर को इंशाल्लाह कल करेंगे। आई के अंदर क्या है, सबसे पहले तो आई की आपको डायग्राम लाजमन आनी चाहिए। आई की डायग्राम नेसेसरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, वो शॉर्ट में भी अक्सर पूछते हैं diagram, draw a diagram of eye, ठीक है। और इसके अंदर डिफरेंट इसके पार्ट्स, आपको इसके हर एक पार्ट का फंक्शन आना चाहिए। जब आपने डायग्राम बना लिया ना तो डायग्राम बनाने के साथ साथ आप इसका हर एक पार्ट का फंक्शन याद करते रहो, ठीक है। आपको पता होना चाहिए किस पॉइंट के ऊपर जाके जो लाइट होती है वो पड़ती है आपकी आंख के अंदर और आपको इमेज नजर आता है, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि कनकेव लेंस किस तरह बना हुआ है, कन्वेक्स लेंस किस तरह बना हुआ है, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि रोड का क्या काम है, ठीक है, लेंस क्या काम है, प्यूपल जो होता है वो किस कलर का होता है, आयरिस जो होता है वो किस कलर का होता है, ठीक है, इनकी क्या क्या फंक्शनिंग है, और जो आउटर प्रोटेक्टिंग लेयर है उसको क्या फंक्शन कहते हैं, और आपकी आई के अंदर जो पानी होता है वो कैसे प्रोड्यूस होता है, किस तरह आपके जो नोज तक जाता है, ये सब कुछ यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। ये देखो यहाँ पर उन्होंने यहाँ पर डिफरेंट बताया हुआ कि जब लाइट इंटेंसिटी इंक्रीज और डिक्रीज करती है तब आपके जो प्यूपिल है उसके ऊपर क्या इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। क्या पड़ता है, ज़ाहिर बात है जब लाइट इंटेंसिटी डिक्रीज करेंगी तो क्या होगा कि आपकी जो रेडियल मसल्स हैं वो कॉन्ट्रैक्ट कर जाएंगे और जो सर्कुलर मसल्स हैं वो रिलैक्स कर जाएंगे। अक्सर आपने देखा होगा जब आप शार्प लाइट आपकी आंखों में पड़ती है तो क्या होता है, आप अपनी आंखें क्या करते हो, बंद करने की कोशिश करते हो। तो बेसिकली क्या होता है, तो आप अपने रेडियल मस-, सर्कुलर मसल को कर रहे हो, कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो, जो कि आपकी आइज़ की बाहर वाली सरफेस पे हैं, उनको बंद करते हो तो आपकी आइज़ ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाती हैं। देन उन्होंने डिफरेंट पार्ट बताया हुआ है कि किस तरह इनर लेयर मिडल लेयर के बारे में, रोड्स के बारे में बताया हुआ है और डिफरेंट उन्होंने ऑर्गेनिज्म के बारे में बताया हुआ है कि जो है एनिमल्स जो होते हैं उनके कैसे आइज जो होती है, आयरस का जो कलर होता है वो किस तरह चेंज होता है, ठीक है। ये आपका लॉन्ग है, इसमें लॉन्ग आ सकता है और बहुत बहुत इंपॉर्टेंट लॉन्ग है, ठीक है। डिफरेंट टाइप ऑफ उन्होंने बताया हुआ जेनेटिक प्रॉब्लम्स होती हैं, कलर ब्लाइंडनेस, ठीक है। कलर ब्लाइंडनेस एक जेनेटिक प्रॉब्लम है बेसिकली, ठीक है। ये आपके एक्स वाई क्रोमोसोम्स के ऊपर डिपेंड करती है, ठीक है। ये ज़्यादातर कहते हैं कि ये एक मेल डोमिनेंट करेक्टर होता है, ठीक है, जो ब्लाइंडनेस होती है, ठीक है। फीमेल के अंदर भी आ जाता है और मेल के अंदर भी आता है और एक जनरेशन छोड़ के अगली जनरेशन को जाता है, जैसे आपके पास जो होता है हीमोफीलिया होता है, ठीक है। एक जनरेशन को सपोज आपके पेरेंट्स को है ना, तो आपके जो आपकी क्या होगी कि आपके बहन भाइयों में जो आपकी बहन होगी ना उसको ये होगा, मीन्स कि आपकी फादर से आपकी डॉटर बहन के अंदर आएगा और बहन से आगे नेक्स्ट जनरेशन में जाएगा। जो मेल होता है उसको डायरेक्ट ये पास नहीं होता ट्रेट, ठीक है। देन है disorders of eye. Disorder of eye के अंदर मायोपिया है और हाइपर, हाइपरमेट्रोपिया है, ठीक है। ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि आजकल मेजर इश्यूज जो हैं आई के हवाले से वो यही है डिसऑर्डर। बच्चे मोबाइल बहुत यूज़ करते हैं जिसकी वजह से उनके साइड इफेक्ट होते हैं आइज़ के ऊपर, ठीक है। अब देखो आई के ऊपर इफेक्ट होते हैं, आपने अक्सर देखा होगा कुछ लोगों को जो जब उनको ग्लासेस लग जाती हैं तो उनकी आई के जो फिजिकल फीचर होता है वो थोड़ा चेंज हो जाता है, ठीक है। आप उनकी आइज़ को अच्छी तरह आप गेस कर सकते हो कि इस बंदे को ग्लासेस जो है वो लगी हुई हैं, ठीक है। तो डिफरेंट आपकी जो इसकी कंडीशन होती हैं, रनवे लाइट्स के बारे में बताया और जनरल कॉन्सेप्ट आप इसको ले सकते हो, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपने देखना है कि किस तरह जो आप ट्रीटमेंट कर सकते हो मायोपिया का और हाइपरमेट्रोपिया का। बेसिकली क्या होता है, जब आप डॉक्टर के पास अपने आइज चेक करवाने जाते हैं तो वो आपको एक जगह बैठाता है और A B C D different check करवा रहा होता है, ठीक है। तो वहाँ से वो गेस कर लेता है कि कितनी आपकी जो आई की है वो स्ट्रेंथ है, ठीक है। आप दूर की चीज़ें ज़्यादा अच्छी तरह देख सकते हो या करीब की चीज़ें ज़्यादा अच्छी तरह देख सकते हो। जिसका डिफेक्ट होता है उससे रिलेटेड आपको जो होता है वो लेंस लग जाता है, उतनी आपको जो होती है वो आई साइट की ग्लासेस लग जाती हैं, ठीक है। देन है कंट्रीब्यूशन ऑफ मुस्लिम साइंटिस्ट, यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट उन्होंने लिखा हुआ है कि किस तरह कंट्रीब्यूशन किया है साइंटिस्ट ने आई के अंदर, मीन्स के आई के अंदर जो आपके एक ऑर्गन है उसके अंदर डिफरेंट साइंटिस्ट का क्या कंट्रीब्यूशन था, मेडिकल साइंटिस्ट का क्या कंट्रीब्यूशन था, उन्होंने क्या क्या इसके लिए काम किया। तो बेसिकली आज हम इतना ही पढ़ते हैं ईयर के बारे में, इंशाल्लाह हम कल स्टडी करेंगे। और इसके साथ साथ बच्चों मैं आपको ज़रूर कहना चाहूँगी कि मैं इंशाल्लाह मोटिवेशनल वीडियो और इसके साथ साथ मोटिवेशन वीडियो के साथ साथ मैं आपको बताऊँगी किस तरह आपने अपना पेपर अटैम्प्ट करना है, पेपर अटैम्प्ट करने की आपकी टेक्निक्स क्या होनी चाहिए कि आपके फुल बाय फुल मार्क्स आ जाएँ। मैं अपनी हर वीडियो में आपको बताती रही हूँ, जिस बच्चे ने मेरी वीडियो रेगुलरली देखी होगी ज़ाहिर बात है उसी को इस चीज़ का फ़ायदा होगा, क्योंकि बच्चों को चाहिए होता है बार बार उनको मोटिवेट करे और मैंने हर वीडियो में आपको मोटिवेट किया है। आई एक्सपेक्ट कि आपके जो मार्क्स हैं वो फुल बाय फुल आएँ इंशाल्लाह। मैं आप सबके लिए दुआ करूँगी इंशाल्लाह आगे और बहुत बहुत अच्छे होंगे। Best of luck to my dear students. कल मिलते हैं एक नई अच्छी और एक्साइटिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए फी अमानिल्लाह।